हलाल सर्टिफिकेशन के नाम पर भारत के बाजार का इसलामिक करण किया जा रहा है सच पूछें जैसे सनातन में मंत्र अभिशेक होता है किसी चीज के लिए उसी तरह से ये कुरान पोशित और सडिया कानून के तहत बोट के सवदागरों ने इसे कांग्रेस ने इसे बरसों तक संपोशित करते रहा और ऐसा संपोशित किया ये टुकरे टुकरे गैंग की सरकार इंडी जो देख रहे हैं जो सनातन को धर्ब को ही खतम करने पर तुले हुए हैं ये सारे गैंग ने मिल करके अपने बोट बैंक की राजडित के लिए भारत के और बिहार जैसे प्रांत में भी अब ये सर उठाने लगा है आज जिस भी दुकान में चले जाएं वहां आपको ये प्रोडेक्ट मिलेंगे हलाल सर्टिफाइड मैं समझता हूँ ये एक तरह से जजिया टैक्स है इसलामी करन है बाजार का बिहार का इसलामी करन है और सरिया कानून को एस्टैबलिस करता है इस पर मानिय मुख मंत्री बिहार इस पर अभी लंब कारवाई कर हैं ये केवल समाज को विभाजित करने वाला है अगर इस पर लागू करेंगे तो समाज का विभाजन भी रुकेगा नहीं तो आने वाले दिन में बिहार में सरिया कानून एस्टैबलिस हो